नमस्कार दर्शकों, आप सभी को राधा स्वामी जी, आप सभी को दीपावली की ढेरों शुभकामनाएं। हाल ही में हुए अपने पिछले सत्संगों के माध्यम से बाबा जी बाहरी नहीं असली प्रकाश को लेकर क्या समझाना चाहते हैं, समझने की कोशिश करेंगे आज की इस साखी के माध्यम से। दोस्तों, क्या दिवाली का प्रकाश केवल दीपों की चमक और घरों की सजावट तक ही सीमित है? क्या सच्ची रोशनी वह है जो हम बाहर देखते हैं, या फिर इसका असली मतलब कहीं और छिपा है? आज की इस साखी में हम सुनेंगे, इसमें छिपा है एक गहरा संदेश जो हर आत्मा को अपने भीतर के अंधकार को पहचानने और उसे दूर करने का मार्ग दिखाता है। क्या है वह संदेश, जानने के लिए जुड़े रहें और इस साखी को अंत तक सुनें। गंगा किनारे ठंडी हवा बह रही थी और वातावरण में दियों की रोशनी जगमगा रही थी। यह दिवाली की रात थी और एक साधु अपने शिष्यों के साथ गंगा के तट पर दीप जलाने आए थे। वर्षों से यह उनकी परंपरा थी। साधु का मानना था कि दिवाली सिर्फ बाहरी रोशनी का पर्व नहीं है, बल्कि यह आत्मा के अंधकार को दूर करने का अवसर भी है। इस रात का प्रतीकात्मक महत्व था बाहर के अंधकार को मिटाने के साथ-साथ हमारे भीतर के अज्ञान और नकारात्मक विचारों को भी मिटाना। जब सारे दीप जल चुके तो शिष्यों में से एक ने साधु से सवाल किया कि गुरुदेव, हम हर साल दीप जलाते हैं, लेकिन क्या इन दियों की रोशनी से अंधकार मिटता है? साधु ने शिष्य की तरफ देखा और मुस्कुराते हुए बोले, हर दीप का प्रकाश एक संदेश देता है। जब हम बाहरी दियों को जलाते हैं तो यह याद रखना चाहिए कि असली प्रकाश हमारे भीतर का होता है। ज्ञान और प्रेम का यह प्रकाश तभी जगता है जब हम मन को स्वच्छ और शांत रखें। साधु ने इसके बाद सभी शिष्यों को आत्मनिरीक्षण करने का निर्देश दिया और कहा, हमेशा दूसरों की कमियों पर ध्यान देने से पहले खुद को देखो। हर मनुष्य के मन में कुछ ना कुछ अंधकार छिपा होता है, कभी क्रोध, कभी ईर्ष्या, कभी मोह। यह दिवाली एक मौका है इन बुरे विचारों को पहचानने और मिटाने का।
साधु के इन शब्दों ने शिष्यों को गहराई से छू लिया। वे सभी एक शांत स्थान पर बैठ गए और अपनी अपनी कमियों पर ध्यान देने लगे। कुछ ने महसूस किया कि उनके मन में छिपी कटुता और ईर्ष्या ने उन्हें अंधेरे में बांध रखा था, तो कुछ ने अपने भीतर के क्रोध को पहचाना। धीरे धीरे आत्मनिरीक्षण और आत्ममंथन करते हुए सभी शिष्यों ने समझ लिया कि दिवाली का असली उद्देश्य केवल भारी दिए जलाना नहीं, बल्कि भीतर के अज्ञान और नकारात्मकता को मिटाना है। इस साखी से हमें यह समझ में आता है कि दिवाली का असली महत्व तभी है जब हम अपने भीतर के अंधकार को दूर करके प्रेम, क्षमा और करुणा का दीप जलाएं। जैसे हम बाहर के अंधेरे को दिए से मिटाते हैं, वैसे ही हम अपने मन में छिपे नकारात्मक विचारों को भी मिटा दें। आत्मा के इस दीप से ही हमारे जीवन में सच्ची शांति और आनंद का संचार होता है। बाबा जी ने भी अपने हाल ही में हुए पिछले सत्संगों में एक वाणी की तर्ज पर सत्संग फरमाया। वह थी, जग में घोर अंधेरा भारी, तन में तम का भंडारा। इस वाणी के जरिए बाबा जी समझाते हैं कि हम सभी अंधकार में डूबे हुए हैं। अंधकार का मतलब ये नहीं है कि बाहर अंधेरा हो रहा है। बाहर तो कभी अंधेरा कभी उजाला चलता रहता है, लेकिन इस वाणी में अंधकार का मतलब है हमारे भीतर की अज्ञानता। बाबा जी ने अपने सत्संग में गहरे अर्थों को उजागर करते हुए समझाया कि मालिक और आत्मा हमारे अंदर पहले से ही विद्यमान हैं, लेकिन हम उनकी पहचान करने में असमर्थ रहते हैं, क्योंकि हमारे मन पर काम, क्रोध, लोभ, मोह, भय, अहंकार रूपी अज्ञानता के पर्दे पड़े हुए हैं, जिन्होंने हमारे भीतर अंधेरा किया हुआ है। बाबा जी ने स्पष्ट किया कि बाहरी प्रकाश आवश्यक है, लेकिन सच्ची रोशनी वह है जो नाम की कमाई और सिमरन के माध्यम से हमारे भीतर जागृत होती है, जिसके जरिए हम उस मालिक के दर्शन करने के लायक बनते हैं। तो इस दीपावली आइए सिर्फ बाहरी दीप जलाकर ही नहीं, बल्कि अपने भीतर के अज्ञान को मिटाने का भी संकल्प लें। आज की है साखी आपको कैसी लगी, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। अगर साखी अच्छी लगी हो तो इसे कम से कम दस लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, ताकि आप भी पुण्य के भागीदार बन सके। एक बार फिर से लौटेंगे एक नई साखी के साथ, तब तक के लिए राधा स्वामी जी।